जब भी कोई मीठा बनाने का मन करता है तो chawal ki kheer सबसे पहले दिमाग में आती है। तो आज हम बताएंगे फटाफट बनने वाली ये Authentic और रबड़ीदार खीर की सबसे आसान रेसिपी।
आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रहे हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आप मेरी चैनल पर बिल्कुल न्यू हैं तो सबसे पहले मेरी चैनल को आप Subscribe kijiye, फिर बेल आइकॉन प्रेस करने के बाद ऑल बटन जरूर एक्टिवेट कीजिए। इसी से मेरे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे।
आज हम आधा लीटर फुल क्रीम मिल्क की खीर बनाने वाले हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे लिया है वन फोर्थ कप राइस। आपको राइस की क्वांटिटी ज़्यादा लग रही होगी, लेकिन अगर आप गाढ़ी खीर पसंद करते हैं तो इतना ही चावल लीजिए। अगर आपको चावल की क्वांटिटी थोड़ी कम पसंद है खीर में तो इसका आधा चावल भी आप ले सकते हैं। चावल को तब तक हमें पानी बदलते हुए अच्छे से हाथ से मसल मसल के वॉश करना है जब तक कि ये पानी एकदम उजला ना हो जाए। देखिए पानी अब बिल्कुल उजला हो गया है, हमने बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। इसको आधा घंटा हम इसे छोड़ देंगे। देखिए आधे घंटे बाद चावल बहुत अच्छे से भीग गए हैं। इसे हम मिक्सर में अब दरदरा पीस लेंगे। हमें बस हल्का सा ही मिक्सर चलाना है, ज़्यादा इसको बारीक नहीं करना है। थोड़े बीच बीच में चावल के साबुत दाने भी हैं तो भी चलेगा, हमें चावल को ज़्यादा बारीक नहीं करना है। अब एक कढ़ाई में हम लेंगे एक टीस्पून घी और उसके अंदर हम जो भी हम ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं उसे हल्का सा भून लेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ दो टेबल स्पून बादाम, दो टेबल स्पून काजू, दो टेबल स्पून चारोली और एक टेबल स्पून पिस्ता लिया है। चारोली इस खीर में बहुत ही अच्छी लगती है। बाकी ड्राई फ्रूट जो आप चाहें अपनी पसंद से डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट को बस एक आध मिनट ही सेकना है कम आंच पर, और इसे अब हम एक बाउल के अंदर निकाल के रख लेंगे। इसी कढ़ाई के अंदर अब हम जो पिसा हुआ चावल है उसे थोड़ा सा दो मिनट के लिए भून लेंगे कम आंच पर ही। कम आंच पर ही इस चावल को दो मिनट के लिए भूनने से इसका कच्चापन बिल्कुल निकल जाता है और खीर में एक इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। इसलिए ये स्टेप आप स्किप नहीं कीजिएगा। ये वीडियो भी आप बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, तभी आपको Authentic kheer की कंप्लीट रेसिपी मिल सकेगी। अब इसमें हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी, और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसको कवर कर देंगे कम आंच पर सिर्फ दो तीन मिनट के लिए, ताकि ये पानी एब्जॉर्ब कर लें चावल। इससे इसका क्रिस्पीनेस भी ख़त्म नहीं होगा और ये चावल थोड़े से सीझे हुए जब हम दूध के अंदर डालेंगे तो खीर बहुत ही अच्छी बनेगी। बस अब हम इसके अंदर डाल देंगे half litre full cream milk. आपको अगर आपने अगर कम गाढ़ा दूध यूज़ किया है तो उसे थोड़ी ज़्यादा देर आपको उबालना होगा, खीर उसमें भी बहुत ही अच्छी बन जाएगी। और इसको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और दूध को तेज़ आंच पर ही बहुत अच्छे से हम बॉईल होने देंगे। करीबन तीन से चार मिनट हमको तेज़ आंच पे ही इसे अच्छे से बॉईल करना है। इसे हम स्पेचुला से मिक्स करते रहेंगे ताकि चावल नीचे से चिपके ना। और बस अब हम कर देंगे इसकी आंच बिल्कुल कम।
लो फ्लेम पे इसको रखने के बाद हम इसको कवर कर देंगे और चार से पाँच मिनट इसको बिल्कुल हम छोड़ देंगे। कम आंच पर ये चावल बिल्कुल नहीं चिपकेगा, तब भी हम बीच में हम इसका ध्यान रखते रहेंगे। देखिए अब चावल काफ़ी इसमें पक गया है अच्छे से दूध के अंदर। साइड्स पे जो चावल और दूध चिपक गया है उसे भी हम स्पैचुला की मदद से निकाल लेंगे। कढ़ाई हमेशा हम थिक बॉटम की ही यूज़ करेंगे। बस अब इसका एक बढ़िया Authentic स्वाद लाने के लिए हम लेंगे जायफल और उसको हम थोड़ा कूट लेंगे और बिल्कुल छोटा सा टुकड़ा हम इसका लेंगे और इसका फिर हम बारीक पाउडर बना लेंगे। हम इसके कूट के और उसको गोल घुमाएंगे थोड़ा तो अच्छे से ये पाउडर बन जाएगा। लेकिन इसमें से भी हमें सिर्फ एक चुटकी जायफल इसके अंदर डालना है। आधा लीटर दूध की खीरनी में ये चुटकी भर जायफल सफिशेंट है। इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और इसमें डाला हमने थोड़ा इलायची पाउडर। अब हम इसमें डाल रहे हैं ये रोस्टेड ड्राई फ्रूट। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट हम ऊपर से गार्निशिंग के लिए बचा देंगे। और अब हम इसमें डाल रहे हैं करीबन दस बारह केसर के धागे, जो कि हमने थोड़े गर्म दूध के अंदर पहले से भिगो के रखे थे। इससे इसका केसरिया कलर बहुत अच्छे से दूध के अंदर समा जाता है और फिर खीरनी का कलर बहुत ही अच्छा आता है और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा उभरता है। ये इसमें हम डाल देंगे और इसको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और अब थोड़ा सा लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको अच्छे से उबलने देंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं फोर टेबल स्पून शक्कर। आप जितना मीठा खाना पसंद करते हो उसके हिसाब से आप शक्कर कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए खीर बॉईल होकर के अच्छे से गाढ़ी हो गई है और चावल भी बहुत अच्छे से पक गए हैं। बस अब ये खीरनी बिल्कुल तैयार है। आप किसी भी ओकेज़न पे या घर पे यूं ही मीठा खाने के लिए इसको फटाफट बनाइए और एंजॉय कीजिए। इसके ऊपर हम बाकी बचा हुआ जो ड्राई फ्रूट है उससे गार्निश कर देंगे। देखिए देखने में भी ये कितनी सुंदर लग रही है। इसको आप फ्रिज में ठंडा करके भी खा सकते हैं। ठंडी खीर भी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। जल्दी ही मिलते हैं अब अगली रेसिपी के साथ। धन्यवाद।